आप देख रहे हैं मीडिया स्रावस्ती जनपत के नासिर गंज रखबर दयाल इंटर कालेज में समाजवादी पार्टी द्वारा जिला महिला सम्मेलन का आयोजन किया गया जिसके अध्यचता महिला सभा की जिला अध्यच सरोजनी सर्मा ने की कारिक्रम की मुख्यतिती लिलावती को स्वाहा प्रदेश अध्यच हुआ जरीना उस्मानी पूर महिला आयोग की अध्यच रही सरप्रथम मुख्यतिती को लोगों ने फूल माला पहना कर जोरदार स्वागत किया कारिक्रम को संबोधित करते हुए जिला महिला सभा के अध्यच सरोजणी सर्मा ने कहा कि समाजवादी सरकार में चौमुखी विकास हुआ था आम जन गरीब किसान बेरोजगार सभी खुस थे 2022 में अगले सियादों की सरकार बना कर उनके हाथों को मजबूत किये वहीं पूर बिधायका इंद्राडी बर्मा 289 विधानसवा भिनगा ने कहा कि जरीना उस्मानी जब महिला आयोग की अध्यच थी तब महिलाओं को ससक्त करने का काम किया था 2022 में अगले सियादों की सरकार बनने से कोई रोक नहीं सकता महिलाओं पर कितनी बड़ी जिम्मेदारी है इस बात को मैं समझती हूँ घर में बच्चों को पालना पोसना सबसे बड़ी जिम्मेदारी है सपा सरकार में चौमुखी विगास हुआ है 2014 में जब अखले सियादों की सरकार बनी थी तब हाऊसला पोसल मिसन लागू किया गया था और मोतीपुर कला गाउं को गोध भी लिया गया था वह लिलावती कुस्वाप प्रदेश अधिच्चा महिला सभा ने अपने संबोधन में कहा की राष्ट्री अधिच्च अगले सियादों ने कहा है कि 2022 में सभा की सरकार बनने पर गरीब किसान जो मिट्टी वा छप्पर के घर में रहते हैं उन्हें लोहिया आवास का 7 लाग रुपे देने का काम किया जाएगा 300 인ूट बिजली फिरी दी जाएगी 2000 रुपे समाज़वादी पिंसन दिया जाएगा सवचाले का 50,000 रुपे दिया जाएगा यहां सरकार जालिम सरकार है महिलाओ की दुस्मन वाली सरकार है महिलाओं के साथ छल किया है वहीं बीजेपी पर तंच कस्ते हुए प्रदेश अध्यच्छा ने कहा है कि इस सरकार में महिलाओं के साथ गोरत्य चार हुए है किसानों को चलने का काम किया गया है गरीब और भी गरीब हो गया है बेरोजगारों को दो करोण नोकरी देने का वादा किया था उसमें भी ये फैल हुय है जरीना उस्मानी पूर महिला आयोग की अध्यच्छा ने कहा है कि भाजपाक की सरकार में महिलाओ का सोसड हुआ है सरकार ने रसोई से सुसाद छिनने का काम किया है सरसो का तेल इतना महिगा कर दिया है कि सबजियों के दामों में आग लगी हुई है जो गरीब की पहुँच से बाहर है गैस का दाम आस्वान छू रहा है उन्होंने महिलाओं से 2022 में अगले स्यादों की सरकार बनाने की अपील की है वही अमिल्सी प्रतनित मिराज खाने कारिकरम में आई हुई सभी महिलाओं का धन्वयात ग्यापित करते हुए कहा है की देश में आधी जन संख्या महिलाओं की है महिलाओं आज सकती है अगर महिलाओं चाहलेंगी तो इस सरकार को उखार फिकने का काम करेंगी महिलाओं महांगाई से परिसान है अपराद से परिसान है तो यह महिला करता जागरता संबेलन था और महिलाओं से महिने पूछा कि महांगाई से सब लोग परिसान है कि अब यह महिलाओं ने और जनता मन बना लिया है सरकार पलटने का सता पलटने का और मानी अखलेश यादो झीजि को मुकमंत्री बनाना जनता चाहती है मैनौंफ चाहती है और में हम का होगी जोकि घर से लेकर पला होता है इसलिए मोड़歌 मुझे कर निकलती है तो सत्ता पester होता है तो लम्राइब कर दूस्य पर झाल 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 झाल